जो ये शहीद हैं ये हमारी खातर किसी भगवान तक कम नहीं है। आज उनकी बदौलत हमारा देश आज़ाद है। आज उनकी बदौलत हम खुली हवा में सांस ले पा रहे हैं। उनका इस देश को इस देश को हिंदुस्तान और भारत बनाने में बहुत बड़ा योगदान था। इसलिए हम ये चाहते हैं उनके समाधि स्थल के ऊपर भी घी से भी ज्योति जले।
नमस्कार, मैं हूं अजय भारद्वाज और आप इस समय ग्राउंड MEDIA देख रहे हैं। इस वक्त किसान नेता अक्षय नरवाल हमारे साथ मौजूद है और जो पर्चा आप मेरे हाथ में देख रहे हैं पूरे हरियाणा के अंदर इस वक्त है ये पर्चे शायद हर गली में नौजवान साथियों को दिए जा रहे हैं, हर गांव के सरपंच को ये दिए जा रहे हैं और साथ साथ में न्योता भी दिया जा रहा है। क्यों न्योता दिया जा रहा है? क्योंकि 23 मार्च जो शहीदी दिवस है, जिन क्रांतिकारियों की बदौलत आज हमारे देश जो आज़ाद है, जो स्वतंत्रता की सांस आप ले रहे हैं, उसी दिन यानी कि शहादत दिवस, उस दिन शहीदी दिवस है, शहीदों को याद किया जाएगा, उन शहीदों को नमन है। और क्या खास बात है वो हम आपको बताएंगे, क्योंकि इस पर्चे की जो ऊपर हेडलाइन है वो यही लिखी है कि आज़ादी के 75 साल बाद भी क्या शहीदों के सपनों का भारत बन पाया है? कि भी जो जिन क्रांतिकारियों ने हमारे देश को आज़ाद कराया है, क्या आज हमारा देश उन क्रांतिकारियों की जो सोच थी उस सोच के अनुसार बन पाया या फिर नहीं बन पाया है? उसी को लेकर के कुछ ये बातें ये लिख रखी हैं, इनको लेकर के भी बातचीत करेंगे। फिलहाल सबसे पहले तो राम राम अक्षय भाई।
भाई अजय भाई आपको राम राम, सभी दर्शकों का ना राम राम।
बिल्कुल, क्या कहना चाहेंगे जो आज पूरे हरियाणा के अंदर ये जो पर्चा दिया जा रहा है, हर नौजवान साथी को इनवाइट किया जा रहा है कि गोहाना जरूर पहुंचना नई अनाज मंडी में, किस प्रकार का प्रोग्राम और क्या खास बात रहेगी उस दिन?
देखो अजय भाई, जैसा आपने थोड़ा सा जिक्र भी कराया कि अपने देश ना आजाद हुए पचहत्तर साल हो गए लेकिन उसके बावजूद जो काम पचहत्तर साल पहले हो जाना चाहिए था वो पचहत्तर साल के बाद भी नहीं हो पाया है।
जी। जी, हम्म। हम्म।
इसमें देश में आज तक जितनी भी सरकार आई उनकी सारे जिम्मेदार हैं। मां में एक यो सवाल है अब जो कल्पना इस देश खातर शहादत दीन शहीदा ने वह शहादत देन खा देंदी आन, वो अपना सर्वोच्च बलिदान देंदी आन, उन शहीदा के दिमाग में एक विचार था, एक कल्पना थी, एक बार हमारा हमारी शहादत के बाद ये देश ऐसा होगा, हमारी शहादत आजादी मिलेगी और उसके बाद देश का किसान मजदूर खुशहाल होगा, देश के हर नौजवान का हाथ में रोजगार होगा, देश के युवा घूम उन्हें भटकना नहीं पड़ेगा।
हम्म।
लेकिन आज उल्टा क्या हो रहा है, हम इस बात के ऊपर विचार विमर्श करने खातर अक भाई आजादी के पचहत्तर साल बाद क्या शहीदों के सपनों का भारत बन पाया, इस बात के ऊपर हम तेईस मार्च में विचार करेंगे, जो शहीदी दिवस हम गोहाना मनाने लाग रहे हैं नई अनाज मंडी में।
बिल्कुल। अच्छा अक्षय भाई, एक और जो चर्चाएं चल रही है भाई, साथ साथ में न्योता तो आप देने लग रहे हैं, चाहे वो खाप पंचायत हो, चाहे नौजवान हो, चाहे कौन सा भी वर्ग हो, क्योंकि ये गैर राजनीतिक कार्यक्रम आप बता रहे हैं सभी कि भाई इसमें केवल और केवल क्रांतिकारियों को याद किया जाएगा, भाई जिन पद चिन्हों पे के ऊपर क्रांतिकारी चले थे युवाओं को मोटिवेट किया जाएगा कि वो भी चले। भाई एक चम्मच घी की जैसे कहा जा रहा है कि भाई हर गांव से एक एक व्यक्ति एक एक चम्मच घी की जरूर लेकर के आए। वो क्या है पूरा मामला?
अजय भाई इस शहीदी दिवस को पूरे हरियाणा में गोहाना में जो शहीदी दिवस मनाया जाएगा ये पूरा अलग तरह से मनाया जाएगा।
जी। हम्म। जी जी। हम्म।
और जो भी पूरे हरियाणा के और बाहर के भी जितने भी क्रांतिकारी साथी हमारे हैं जो शहीदों में अपनी श्रद्धा रखते हैं उन सभी से ये निवेदन करना चाहेंगे कि अलग अलग जगह छोटे कार्यक्रम ना करके बल्कि एक बड़े कार्यक्रम को हम और ज़्यादा बड़ा करने का काम करें।
हम्म। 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 हम्म।
इसमें जो आपने घी का जिक्र किया इसमें हमने सभी भाइयों से आह्वान किया है और जो जनता सरकार मोर्चा हमारा है और किसी एक व्यक्ति या किसी एक संगठन का ये नहीं है ये कार्यक्रम ये बस ये है कि ये व्यवस्था करने में अब भाई पूरे हरियाणा तक जो लोग आओगे उनकी दरी बिछाण में उन खातर स्टेज की व्यवस्था करने में और जो यो कार्यक्रम होगा बैठन खातर कुर्सियां की व्यवस्था करने में वो जनता सरकार मोर्चा करेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
बाकी जो सारा का सारा काम है इस काम ने इस देश का प्रदेश का नौजवान किसान मजदूर सब मिलकर इस कार्यक्रम ने सफल करने का काम करेंगे। हमारी तो बस दरी बिछाने की जिम्मेदारी है। दूसरी बात जो आपने घी की बात की आज हम पिछले साल हुसैनीवाला गए।
हम्म।
हुसैनीवाला में एलपीजी गैस से वहां पे ज्योति जल रही है। लेकिन हम अगर किसी सम्मान की बात करा भगवान मंदिर में जावांगे गीता जोत जोत लावांगे क्योंकि भगवान के प्रति हमारी श्रद्धा जो ये शहीद हैं ये हमारी खातर किसी भगवान तक कम नहीं है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
आज उनकी बदौलत हमारा देश आज़ाद है। आज उनकी बदौलत हम खुली हवा में सांस ले पा रहे हैं।
हम्म।
उनका इस देश को इस देश को हिंदुस्तान और भारत बनाने में बहुत बड़ा योगदान था। इसलिए हम ये चाहते हैं उनके समाधि स्थल के ऊपर भी घी से भी ज्योति जले।
हम्म।
जो और हम जो एलपी वो एलपीजी से भी जलती रहे।
जो फिलहाल एलपीजी से जलने लग रही है। हाँ।
लेकिन हमारा ये सवाल नहीं है हम ये चाहते हैं वहाँ घी से भी ज्योति जले हमारी ये श्रद्धा है। अगर सरकार को लगता है सरकार की श्रद्धा एलपीजी तो जलनी चाहिए वो जला ले लेकिन हम घी तो जलाना चाहो भाई।
हम्म।
देसी घी और उस देसी घी जो किसी एक धनाढ्य आदमी इकट्ठा नहीं करेगा उसका नहीं होगा किसी एक गांव का नहीं होगा किसी एक व्यक्ति का नहीं होगा।
हम्म।
वो देसी घी इस हर गांव के हर घर के दो दो चम्मच घी करके इकट्ठा हम करेंगे।
हम्म।
एक चम्मच घी व्यवस्था परिवर्तन के नाम पे और एक चम्मच घी शहीदों के सम्मान के लिए। वो दो चम्मच घी से हम वहां पे ज्योति जलाने का काम करेंगे जो हर घर घर से और गांव गांव से हर गली गली से इकट्ठा होके जाएगा।
बिल्कुल। देख लो भाई, यानी कि जो सबसे बड़ी जो बात है जनता सरकार मोर्चा की तरफ से भी बार बार बताया जा रहा है कि भाई ये देश के प्रत्येक नागरिक की तरफ से ये कार्यक्रम है और इस कार्यक्रम में सभी ने पहुंचना है। और जो दो चम्मच जो घी की जो मांगी जा रही है, जो सवाल ये जो उठे गए थे उनका जवाब यही है कि भाई जो शहीदों की शहादत को लेकर के जो शहीदी स्मारक जो बनाया गया है वहाँ पर आज भी एलपीजी से जोत जली जाती है। लेकिन भाई इनका कहना है कि वो भी जले, यदि सरकार चाहती है कि वो एलपीजी से ही जले तो वो भी जलती रहे, लेकिन साथ साथ में भी इनकी जो भावना है, जो इनकी जो श्रद्धा सभी की, देश के जो क्रांतिकारी है, जिन क्रांतिकारियों की वजह से आज हम स्वतंत्रता की सांस ले रहे हैं भाई, पता नहीं कितने हजारों जो क्रांतिकारी है गुमनाम है, यानी कि आज तक उनका ये भी नाम नहीं कि भी उनकी वजह से हमारा देश आज़ाद हुआ है। बहुत सारी मतलब बातें जब सुनते हैं क्रांतिकारियों की, जब जीवनी हम पढ़ते हैं तो खून उबाल मारने लग जाता है इस बात को लेकर के क्या रियल में ही हमारे देश के ऊपर इतने अत्याचार हुए हैं। जो आज आप स्वतंत्रता जो आप कर ले रहे हैं, जिस स्वतंत्रता में आप सांस ले रहे हैं, जो आप काम कर रहे हैं, इस स्वतंत्रता के लिए हज़ारों कुर्बानियाँ हमारे क्रांतिकारियों ने दी है। अक्सर प्रोग्राम को लेकर के कुछ और बातचीत तो आप बताना चाहते हो?
जी अजय भाई, मैं एक सभी से निवेदन ये करना चाहूँगा, जैसा मैं पहले भी कह चुका हूँ, ये किसी एक व्यक्ति का कार्यक्रम नहीं है, ये सबका कार्यक्रम है।
जी। जी।
जब भगत सिंह ने अपनी जान दी तो बटुकेश्वर दत्त को एक पत्र लिखे हैं, उनने कही वही बटुकेश्वर दत्त कह रहे थे, उनका निवेदन कर रहे थे कि आप वो चाहते तो फांसी नहीं टूटते, लेकिन भगत सिंह ने एक पत्र में एक एक बात का जिक्र करते हैं, अगर मैं आज फांसी नहीं टूटा तो इस हिंदुस्तान में, इस भारत में गर्भ में जब किसी भी माँ का बालक होगा तो वह माँ ये कल्पना नहीं कर पाऊंगे कि वह हमारा बालक इस देश खातर के में कर सके।
हम्म।
अगर भगत सिंह अगर अपनी शहादत दे देते हैं तो इस देश की माँ जो गर्भ में अपना बालक पाल रही है ये कल्पना भी कर पाऊंगी अकबर हमारा बालक भी इस देश की देश की आज़ादी खातर क्रांतिकारी रूप तक लड़ सके है और जो भी अपने देश पर आक्रांताओं का अलग अलग शिकार हो उन, उनका सामना कर सके और इस वीर भूमि ने अलग अलग समय में अनेक नौजवानों को, ऐसे युवाओं को जन्म दिया है जिन्होंने इस देश के लिए अपनी जान तक न्यौछावर कर दिया, जो बड़े बड़े उदाहरण हैं। मैं एक निवेदन आप सबसे ये करना चाहूँगा, जितने भी गांव के मौजूद आदमी हैं, जितने भी गांव के सरपंच हैं, जितने भी गांव के खापों के प्रधान हैं, जितने भी गांव में ये सोचते हैं कि जिनका समाज के लिए समाज का चिंतन करते हैं, अपने देश का चिंतन करते हैं, अकबर अपना देश ऐसा होना चाहिए, उन जिम्मेदारी निभाते हुए अपनी जिम्मेदारी समझ के अपने गांव का घी इकट्ठा करके तेईस मार्च ने आप नई अनाज मंडी गोहाना पहुंचो। जितने भी गांव पहुंचेंगे सबका हम स्टेज पर तो नाम अनाउंस करांगे, हार्दिक अभिनंदन धन्यवाद करांगे। और ये ऐतिहासिक काम जो आज़ादी के पचहत्तर साल बाद आज तक नहीं हुआ, इस आजा इस ऐतिहासिक काम में आप अपनी ऐतिहासिक भूमिका निभाकर एक कीर्तिमान स्थापित करने का आपके पास अवसर है इस तेईस तारीख को। और हम निवेदन करते हैं कि अपने गांव को इस ऐतिहासिक काम का भागीदार बनाकर नया कीर्तिमान अपने गांव के लिए स्थापित करने का काम करें और अपने गांव का नाम ऐतिहासिक अक्षरों, स्वर्णिम अक्षरों में इतिहास में लिखवाने का काम करें।
बिल्कुल। चलो भाई देखो, फिलहाल वीडियो आपने देख ली, देख भी ली है और 23 मार्च ने गोहाना की जो नई अनाज मंडी है, लगभग जो समय रखा गया है वो 10 बजे का है। तो सभी नौजवान युवाओं से भी अपील है ग्राउंड MEDIA की तरफ से भी कि देखो ये तो ऐतिहासिक हवन होने जा रहा है भाई, शहीदों की याद में, क्रांतिकारियों की याद में, और भाई इस हवन में आहुति डालने का कार्य अब आपने करना है। अपने गांव के युवाओं को भी आप वहां लेकर के पहुंचे भाई, जो पंचायतें हैं, खाप पंचायतें हैं, उन सब का भी नैतिक कर्तव्य बनता है कि वो सभी वहाँ पर पहुँचे। देखो भाई बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, जब भी हमें जहाँ भी क्रांतिकारियों की बात आती है, शहीदों की बात आती है, भाई देश के नौजवान युवाओं को इनकी जीवनी पढ़ानी बहुत ज़रूरी है, इनकी कुर्बानी के बारे में बताना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि भाई इतिहास का जो ज्ञान होता है वर्तमान में व्याख्या करने के लिए नहीं, ले, लेकिन भविष्य निर्माण के लिए इसको जानना अत्यंत आवश्यक होता है। तो फिलहाल कमेंट बॉक्स में अपनी राय रखिएगा। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ग्राउंड MEDIA चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएं। ग्राउंड MEDIA के लिए अपने कैमरामैन सहयोगी इंतजार के साथ मैं अजय भारद्वाज।
राष्ट्र निर्माण की जानकारी के लिए ग्राउंड MEDIA चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें।